धामीर प्रवाल जी, आप आज यहाँ पर छपरोला गांव के अंदर जो है आए, तो उद्देश्य क्या था इस मीटिंग का, वो एक बार बताएं आप।
भीम आर्मी भारत एकता मिशन का जो अभियान है कि भारत में जितने भी संगठन हैं और जितनी भी बहुजन समाज की जातियां हैं, उन सबको बातचीत करके उन सबको जो है एकजुट किया जाए, उसी अभियान के तहत कि भाई सभी जातियों को, सभी धर्मों को जोड़ने के लिए हम इस गांव में आए हैं। और यहाँ आकर के बड़ी खुशी हुई कि भाई इस गांव के लोग आपस में बड़े ही भाईचारे से रहते हैं, चाहे वो एससी के लोग हैं, चाहे वो बैकवर्ड के लोग हैं, चाहे वो माइनॉरिटीज़ के लोग हैं, क्योंकि यहाँ मुस्लिम भाईचारे के भी काफ़ी लोग हैं, सभी आपस में बड़े मिलजुल कर रहते हैं। और इस मीटिंग के उद्देश्य से, मीटिंग का उद्देश्य यही था कि भाई जो यहाँ के लोग हैं इनको जो है बहुजन समाज के जो महापुरुष हैं उनके बारे में बताया जाए, उनके मिशन के बारे में समझाया जाए और जो भीम आर्मी भारत एकता मिशन है उसके उद्देश्य के बारे में बताया जाए।
क्या कुछ लोगों ने भीम आर्मी ज्वाइन भी की है क्या आज?
हाँ, काफ़ी संख्या में लोगों ने भीम आर्मी ज्वाइन की है और रजिस्टर में जो है नाम भी दर्ज है। और हमारे साथ जो इस गांव में एक संरक्षक की भूमिका में रहते हैं हमारे पूर्व सरपंच भाई राम सिंह जी, जो हर व्यक्ति के दुख सुख में यहाँ रहते हैं, उन्होंने भी और गांव के सभी युवा और बुजुर्गों ने सहयोग करने का, जो भीम आर्मी को सहयोग करने का वादा किया है कि भाई हम भीम आर्मी के अभियान बहुत अच्छा है और हम भीम आर्मी के अभियान के साथ लगातार जुड़े रहेंगे।
तो देखिए, जो गांव के सरपंच हैं वो भी इस वक्त हमारे साथ में मौजूद हैं और जहां तक मेरी जानकारी है जो सरपंच हैं वो जाट समाज से ताल्लुक़ रखते हैं और बड़ी खुशी हुई क्योंकि इस तरह के मंचों पे हम बहुत कम देख पाते हैं कि अलग-अलग जातियों के अलग-अलग समुदाय के लोग एक साथ देखने को मिले हैं, तो एक बड़ी बात है। बाकी हम उनसे ही बात करते हैं, किस किस समुदाय या जाति के लोग आज मंच पर थे उसके बारे में ज़रा आप हमें बताएं अपने गांव की तरफ से।
देखिए, हमारे डॉक्टर साहब हैं अपने सूबे सिंह जी, इनके पौत्र का आज जन्मदिन था, तो उस जन्मदिन के खुशी में इस भाई ने अपने मुख्य अतिथि के रूप में भीम आर्मी वालों को बुलाया था। सभी गांव वालों के सभी सातों बिरादरियों को, सभी जातियों को बुलाया था सम्मिलित होने के लिए। और सभी हमारे गांव के जो सातों समाज हैं, मुस्लिम समुदाय भी है और दलित भाई भी हैं, सभी समुदाय के लोग यहाँ भाग लिया। और हमारे छपरौला गांव में कोई जातिवाद नहीं है, कोई ऊंच नीच नहीं है, कोई भेदभाव नहीं है। इतना प्रेम से ये हमारा गांव एक मिसाल के तौर पर यहाँ सभी मेंबर निर्विरोध चुने गए थे। एक सरपंच भी निर्विरोध चुना गया था। यहाँ इतना भाईचारा है तो मैं आपके माध्यम से ये कहता हूँ सभी समाज वालों से जैसे हमारे गांव में भाईचारा है, ऐसे हम तो चाहते हैं पूरे भारत देश में भाईचारा बने और सभी जातियाँ को भूल भाल के इकट्ठा होके और किसी गरीब अमीर को ना समझ के सब, सभी भाई, गरीब भाइयों की, दलित भाइयों की मदद करें और सब एक इकट्ठा रह के प्रेम भाव से रहें। यही है।
ये बड़ी अच्छी बात कही जो है सरपंच साहब ने कि उनके गांव में भी जो है वो जाति के नाम पे कोई भी भेदभाव नहीं है, तमाम लोग जो है सभी कम्युनिटी के लोग हैं और सब लोग बड़े प्रेम व्यवहार से जो है एक साथ रहते हैं। ऐसा क्यों लगा आपको कि इस तरह का आयोजन आपको करना चाहिए? क्योंकि बहुत कम देखा गया है। मैं बहुत जगह जाता हूँ देश में, बढ़िया मेरा व्यक्तिगत ऐसा कहना है कि मुझे बहुत अच्छा लगा इस तरह का मंच देख करके।
सर मैं तो ये चाहता था।
क्या विचार आया आपको कि इस तरह का जो है मीटिंग आपको जो है आयोजन करना चाहिए?
देखो जी हम मोबाइल फ़ोन पे देखते हैं चंद्रशेखर भाई को।
मोबाइल पर देखते हैं।
हाँ जी रोज़ देखते हैं डेली कहीं ना कहीं।
अच्छा एक बार अपना परिचय आप दे दें पहले।
मेरा नाम डॉक्टर सूबे सिंह है। मैंने अपने लड़के के पोते के जन्मदिन पे ये सभी अध्यक्ष जी बुलाए हैं हमने और मैंने आज ही ये पार्टी ज्वाइन की है। ठीक है?
आपने ज्वाइन कर लिया भीम आर्मी।
हाँ जी भीम आर्मी ज्वाइन कर ली। सर जी जो अभी ये कहानी चल रही है अगर आज से दस साल पहले चल जाती तो हमारा धूम धड़ाका होता आज देश में है ना? लेकिन हम कोशिश करेंगे सर कोशिश करेंगे हर गांव जा जा के चाहे हमें पैर पकड़ने पड़े हाथ जोड़ने पड़े हम अपनी पार्टी में जितने हम पे मिलेंगे उतने मिलाएंगे। जय भीम जय हिंद।
सर आप क्या कहेंगे? बहुत कम आपको भी देखने को मिला होगा, जैसा कि मैंने कहा मेरा अपना व्यक्तिगत विचार है कि बहुत कम देख पाता हूँ मैं इस तरह के मंचों पे जहाँ पर जो है सब जाति के लोग बैठे हों। तो आप क्या कहेंगे इस मौके पर, आप इस मीटिंग में आए हैं?
मैं तो यही कहूँगा, अभी मैंने मंच पर भी यही बात कही थी कि 2014 से पहले जो भारत था और 2014 के बाद जो भारत बना है, इसमें थोड़ा सा फ़र्क आया है और उस फ़र्क को मिटाने के लिए भीम आर्मी काम कर रही है। जो काम अकेले छपरौला गांव में राम सिंह जी कर रहे हैं सरपंच साहब, ये काम तो पूरे देश में भीम आर्मी कर रही है। भाई चंद्रशेखर यही काम कर रहे हैं कि जो लोग जाति और धर्म के नाम पे एक दूसरे को बांटने के लिए लगे हुए हैं, तोड़ने के लिए लगे हुए हैं, आज देश के नौजवानों को कुछ ऐसे दल हैं जो तलवार और त्रिशूल और इस तरह के हथियार पकड़ा रही है और भाई चंद्रशेखर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के मिशन को लेकर कहते हैं कि नहीं, अपने बच्चों को कलम पकड़ाइए। जब कलम पकड़ेंगे तो संविधान को पढ़ेंगे और संविधान को पकड़ेंगे तो अपने हक और अधिकार की लड़ाई वो लड़ेंगे। अगर तलवार चलाएंगे तो जेल जाएंगे, मुकदमे बनेंगे और कुछ नहीं होगा।
कभी आपकी ऐसी इच्छा बनेगी कि आप भीम आर्मी के साथ जो राजनीतिक दल है उसके साथ जुड़ेंगे?
देखो, आज मैंने जैसे देखा है, भाईचारे की बात है, जो भी नेता यहाँ आए थे भीम आर्मी के, उन्होंने कोई जातिवाद की बात नहीं कही, जाति विशेष की बात नहीं की। वो सभी जातियों, सभी बरादरियों को लेके साथ चल रहे हैं और अच्छी बात है जो देश को एकता को बढ़ाए, अखंडता मतलब एकता बनाए तो हम देखते रहेंगे जितना ये भाई का देखते रहेंगे तो हम भी मतलब कर सकते हैं जो है।
अभी आप आ, जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
स्वागत कर रहे हैं।
अभी वो समय के अनुसार जो है अपना डिसीजन रखेंगे। सभी तरह के जाति विशेष के लोग आज एक मंच पर देखे गए यहाँ पे, आप क्या कहेंगे?
देखिए, जैसा कि चंद्रशेखर भाई ने कहा है और हमारे महापुरुष कहते हैं कि जो कौम अपना इतिहास नहीं पढ़ती वो इतिहास नहीं बना सकती। तो भीम आर्मी जो है आज गांव-गांव, गली-गली, घर-घर जाकर जो बहुजन महापुरुष हैं और जो बहुजन महापुरुष जिस जाति में पैदा हुआ है उन्हीं जाति के लोगों को जाकर ये बताने का प्रयास किया जा रहा है कि आप अपने महापुरुषों को पढ़ें कि उनकी विचारधारा क्या थी। और आज जैसा यहाँ देखने को मिला, जैसे जाट समुदाय के लोग थे, मुस्लिम समुदाय के लोग थे और भी समुदाय के लोग यहाँ पे थे, तो जैसे सर छोटू राम जी की बात हमने यहाँ पे की, तो हम प्रयास करेंगे और ये निवेदन करेंगे अपने जाट समुदाय के युवा साथियों से, बुजुर्गों से कि वो एक बार सर छोटू राम जी का संघर्ष पढ़ें। जब वो सर छोटू राम जी का संघर्ष पढ़ेंगे तो उन्होंने भारत देश दिखाई देगा, ना कि कोई जाति धर्म दिखाई देगी।
तो ये S C S T O B C और माइनॉरिटी का सामूहिक रूप से जो है सबको साथ लाने का एक यहाँ पर आयोजन किया गया गांव छपरोला के अंदर, पृथला विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत मैं इस वक्त मैं हूँ। तो कहीं ना कहीं जो बहुजन महापुरुष हैं उनको ना पढ़ने के कारण जो समाज का पिछड़ापन है वही उसकी एक खास वजह है और उसी को बताने के लिए यहाँ पर भीम आर्मी के वक्ताओं ने लगभग दो तीन घंटे तक मंच साझा किया। गांव के तमाम लोग, मैं कहूँगा एक बार कैमरामैन से एक बार इधर दिखा दें, इस वक्त भी जो है जो गांव के लोग हैं वो सभी लोग यहाँ पर मौजूद हैं। छपरोला गांव में इस वक्त हम लोग मौजूद हैं और भीम आर्मी की एक मीटिंग का यहाँ पर आयोजन किया गया। एक बार भैया फिर से देख लें कैमरे को। तो बाकी अगर आप तक ये वीडियो जाती है तो आप भी अगर आप किसी नगर से हैं, शहर से हैं, गांव से हैं तो कोशिश करें। मैं भीम आर्मी की बात नहीं करता हूँ, जो भी सामाजिक संगठन है, जो भी भारत की एकता की बात करते हैं और समानता की बात करते हैं, उन संगठनों से जुड़ें और जितना भी हो सके अपने बहुजन महापुरुषों की विचारधारा को ज़रूर पढ़ें, क्योंकि उन, उनको पढ़ने के बाद ही आपके बच्चों का भविष्य सुरक्षित रहेगा, ऐसा मेरा मानना है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो इस तरह की मीटिंगों का आयोजन अपने गांव, शहर, नगर में ज़रूर करें। वीडियो अच्छा लगे तो इसको शेयर, लाइक ज़रूर करें और अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दें। धन्यवाद।